हेलो फ्रेंड्स आइम जिगजीत और वेलकम यौल और यॉर पीडिय एजुकेशन और टुडए आम हेर विद्धी एट्थ वीडियो और वीकें से स्वरी नाइंथ वीडियो फॉर्म प्रडक्शन इंजिनरिंग और टॉपिक देट आम गोई तोड़ तोड़ इस मैटल फॉर कर लिया है अगर आपने वो नहीं देखा उसको देखो एंड जो पहले के दो कास्टिंग दो वेल्डिंग एक मेटरोलोजी एंड दो मेटल कटिंग के वीडियो अपलोड हुए है उसको भी आप लोग देखो पहले ली जो हमने हीट ट्रांसफर है उसमें रिडियेशन बच प्रिकली टेस्ट कोशन नमबर वन फाइंड दा वेल्यू अफ मीन फ्लो स्ट्रेस इन मेगा पास्कल फॉर्ड अस्ट्रेस्ट इन कर लो यह आपके पास पॉइंट नमबर वन है और यह पॉइंट नमबर टू है पॉइंट वन के टू की कोर्रसपोंडिंग इसका जो हॉलो मैं एक्वेशन है फाइव हंडर एक्टी एपसाइलम रेस्ट पावर जेरो पाइट पॉइंट फॉइंट फॉइंट इसका मीन वो आपने कल्कुलेट करना है मेगा पास्कल के अंदर ओके नक्स कोशन रोलिंग से रिलेटेड है इन रोलिंग प्रसेस थिकनेस अप प्लेट इस रिदूस्ट फ्रॉम 10 mm टू 7 mm फॉइंट दा वेल्यू ओफ कोफिशेंट फॉफ इलांगेशन निगलेक्टिंग चेंज इन विर्थ क्रेक्ट अप टू डेसिमल प्लेस तो कोफिशेंट ओफ इलांगेशन ऐसा कोश्चन अभी तक नहीं आया है तो यह आपको एक्सपे द्रॉइंग ओपरेशन ए वायर एट डायमेटर 2 mm इस अप्टेंड बाइपासिंग ए वायर ओफ फाइफ डाइस तो टोटल ट्रू स्ट्रेंड कितना होगा जब आप इस वायर को बनाओगे 2 mm का बाई यूजिंग ए रॉड और वायर ओफ 10 mm तो 10 से 2 mm रिडूस किया डायम होगा नाओ वेशन नमबर फाइफ इन रोलिंग प्रसेस रोल इस ओफ डायमेटर 500 mm एंड इट रूटेट एट एटी आर पीम दा प्रजेक्टिर लेंथ ओफ कोंटेक्ट इस फाइफ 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 जीरो एम एम फाइंड दा एंगल ओफ निप तो आप लोगों ने जिन्होंने नहीं पढ़ा उनको कुछ नया सीखने को मिलेगा इस वीडियो के अंदर फाइफ ए 100 mm थिक प्लेट और 500 mm विर्थ इस रोल इन फाइफ पासेज विद इकोल रिडक्शन इन इच पास इफ मिनिमम कॉफिशेंट और फ्रिक्शन बिट्वीन रोल्स एंड वर्क कर सकते हो next question is also related to rolling in a 3 pass hot rolling operation for a plate width of 50 mm maximum possible draft is 3 mm basically draft का meaning होता है कि initial and final thickness की बीच में कितना difference रहेगा पहले इतना थिकनस था बाद में इतना गिया तो h1 minus h2 is equal to draft तो maximum possible draft आपको given है 3 mm रिड्यूस कर सकते हो आप and roller diameter is 600 mm and rotational speed is 20 rpm average flow stress for plate is 400 rpm find the power required in kilowatt per roll तो आपने यहां पर किस के लिए निकालना है पर roll के लिए निकालना है तो generally हम जो power निकालते हैं 2 rolls के लिए निकालते हैं तो उसको divide by 2 करके per roll निकालोगे आप लोग ओके now question number 7 a round billet is to be extruded using extrusion process ram pressure 450 megapascal 450 megapascal average flow stress of material 320 megapascal find the percentage change in cross section area of billet so basically यह question जो related है extrusion process से related है okay question number 9 जो आपके पास है बहुत important question है and question number 10 भी more or less similar lines के उपर है and यह आपका जो follow man equation है उसी के उपर based है steel wire of initial length 80 meter diameter 12 mm is drawn to a final diameter 10 mm तो steel का कोई wire था length आपको given है diameter उसका diameter 10 mm कर दिया 12 से reduce करके 10 tile test of specimen made before and after drawing operation gave तो जब आपने before drawing operation किया था तो 200 MPa उसकी yield strength थी and after कितनी थी 400 MPa तो जब strength बढ़ती है तो वो कौन सा region होता है आपका पास strain hardening region okay and यह जाद रखना hint दे रहा हो 200 MPa before किया आपने before basically stretching तो before stretching strain कितना होगा 0 तो 0 strain की corresponding इतना stress है यह okay now यहाँ पर किया आपके पास find the yield stress of the steel at a true strain of 0.182 by assuming linear strain hardening law linear strain hardening region बनेगा यहाँ पर now यह कुछ solution इसका यहाँ पर given है and now let's see the question number 10 okay in Holman equation of a metal that will give a mean yield stress value which is 3 quarter the final stress value after the deformation so friends this is all about the for today's video I think 10 important question थे अगर इसका solution देखना है निम्बस के पर आप देख सकते हो जाके अगर आपके correct है answer कितने है तो comment करके ज़रूर बताना and support the channel subscribe the channel and like and share the video thank you friends and we will meet in the next video thank you you